तकलेश जी यहाँ पे तीन-तीन मंत्री हैं और आप आ रहे हैं सडके अभी अंदर की आपने नहीं देखी उनको देखेंगे यहाँ पे मैंने जो सबसे पहले देखा शाहजानपुर में वो देखा नेता जी के जमाने में रोजा का बड़ा पावर प्रान लगा था तो शाजापुर आते ही सबसे उची चीज कोई दिखती हैं दिखने को मिलती हैं तो वही चिमनी जिससे आज भी बिजली मिल नहीं है वो बिजली किसानों के लिए गरीब हर घर के लिए और उत्तबरेस को आगे बढ़ाने के लिए यहां पर मेडिकल कॉलेज बना हुआ है डेंगू के बहुत सारे मरीज वहां पर भरती हुए हैं यहां पर और इलाज जो है वो बहुत से लोगों का आरोप है कि ठीक से हो नहीं पर यह वो मेडिकल कॉलेज है जो स्टेट और सेंटर को मिलकर के पहला श्रानेस समाजवाजी सरकार में और मैं खुद यहां आया था श्रानेस हुआ था इसका विधान समावी मैंने सवाल खड़ा किया था कि असेसेशन प्रॉफिसर एडिक्शन प्रॉफिसर और जो रिक्वा को पाएगा गया नहीं हो पाएगा एक सवाल और था कि आप आये हैं यहां पे और कारकरताओं के सम्मेलन में शामिल होने के लिए दो दिवसी कारिकरम है किस तरह से बूस्ट अब कर रहा हैं कारकरताओं को कैसे 24 की तरी यह पहला कारकरम आफ कवर नहीं कर रहे हूं जिस सम कि एने वाले समय में चुनोती क्या है और राजनेतिक परस्थितियों में उन चुनोतीयों का सामना कैसे करना है गटबंधन होंगे नहीं होंगे लेकिन समभाजादी पाड़ी को कारे करता और निता को त्यार रहना पड़ेगा हर परसिती का सामना करने के लिए के लिए बड़े बयानात आ रहे हैं कॉंग्रेस की तरफ से आपने पूरी सूची जारी कर दी एकदम से बड़ा तम तमाय हुए ने वह बात खतम हो गई इसलिए खतम हो गई कि यह जानकारी इंडिया गटवंदन में दे देनी चीए थी कॉंग्रेस को कि प्रदेश इस तर प जो पूर में रहे और उनसे भी पूर में जो मुख्यमंती रहे उन्होंने रात के एक बज़े तक समाजवादी नेताओं से बाचीत की और बाचीत के बाद ये तैव हुआ कि छे सीटों पर विचार करेगी लेकिन जब सूची उन्होंने घोसित कर दी तो उन परस्तितियों समाजवादी पार्टी के आगे कोई रास्ता नहीं था समाजवादी पार्टी ने इसलिए अपने जो मजबूत प्रतियासी हैं उनको उता रहा है और जो समाजवादी पार्टी के कार करता पहले से काम करना है उनको उता रहा है तो उस बात को हम लोग भी स्विकार करते हैं जो मदेब प्रदेस में समाजवादियों के साथ बिवार हुआ है एक आखरी सवाल आजम खाजी को लेकर आजम खाजी को जो है कल सजा हो गई है और बड़ा ज्यात्ती का आरोप लगाया है उनका परिवार काफी दुखी था कल जब वो जेल सब गया है देखे राजनीत में इ किसी को नहीं जाना चाहिए और वो सड्यंत के तहट और बड़ी साजिस के तहट उन्हें फसाए गया या यह समझे यह परसितियां बनी कि उन्हें इस तरह के संकट में जाना पड़ा और पूरे परिवार को आज सामना करना पड़ रहा है मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में उन्हें न्याले से न्याय मिलेगा और वो भार आएंगे भिद्वाव होता है और पहले दिन से भारत की जनता जानती है और उत्तपजिस की जनता ने बहुत करीब से देखा है कि अगर आप मुसलमान है तो आपके उपर अन्याय आपको याद होगा कन्योज में एक सांसत का वीडियो आया था उससने गाली दे करके पुलिस कर्मियों को पीटा था नंकेवल पुलिस स्पेक्टर को पीटा था बल्कि पुलिस के तमाम सिपायों को पीटा था और क्या धाराएं लगी थी मैं यह जानना चाहता हूँ कहां क कहां से फोन आये थे जजसाब के पास के इसको सजा न सुनाई जाए और अगर सजा सुनाई जाएगी तो इसकी सजस्ता चली जाएगी एक तरफ तो दिली और लखनु से जजसाब के साब पास फोन आते हैं और उन्हें बचा लिया आता है वो वीडियो आज सब पर होगा वो सब पर नहीं होगा उसके अलावा और वी वीडियो ऑडियो होंगे जिसे बहुत अच्छी सिस्टा चार की भाशा बोली गई है तो मैं भारती जंता पार्टी के लोगों से सुन रहा था उनके स्टेटमेंट वो ये कह रहे हैं कि न्याले पर उंगली नहीं उठा रहे हैं हम मुझे उम्मीद है कि न्याले से मुहमद आजम कहां साब को न्याय मिलेगा लेकिन कन्नौच के सांसन ने पुलिस को पीटा हो सम इंस्पेक्टर को पीटा हो उसके वीडियो हो और उसके बाद सभी पुलिस कर्मियों ने ये कहा कि उनके साथ कोई हातापाई हुई नहीं उन हमारा घर जिसमें मैं आज रह रहा हूं उसको प्यायल कराने के लिए एक जज ने अपने घर में प्यायल कराने वाले को बैठा करके प्यायल लिखी थी प्यायल तैयार की गई थी घर में बैठा करके जज के जज ने लिखवाए था इतना सर्प्राइज मत हो, मैं उस व्यक्ति का नाम बता दूँगा, जिसने प्यार लिखी हमारे घर पर जो प्यार लिखी थी, आप पता करवा ले ना, कि वो क्या ज़स्थ साब के घर बैठ करके प्यार नहीं लिखी थी, उसने समाजवादी के खिलाफ। लक नौ से, हम किसी कानूनी बेवस्ता पर सवाल नहीं उठा रहे हैं, लेकिन कहीं न कहीं जो ये घटना हुई है, और आजम खान के साथ जो अन्याय हो रहा है, ये अपने आप में बड़ी बात है, कैमरामें सौरब के साथ सीमाब नकवी, भारस समजार, शाजहापूर